नमस्कार, JBT ADHYATMA में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। नवरात्रि के नौ दिन मां दुर्गा के नौ स्वरूपों की विशेष पूजा की जाती है। जो लोग सच्ची श्रद्धा के साथ मां दुर्गा की पूजा करते हैं, देवी मां उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करती हैं। हर साल नवरात्रि पर माता रानी का आगमन विशेष वाहन पर होता है। इस साल नवरात्रि में मां दुर्गा नौका पर सवार होकर आएंगी और डोली में सवार होकर वापस जाएंगी। Chaitra Navratri का पावन पर्व 22 मार्च से शुरू हो रहा है और 30 मार्च को समापन होगा। नवरात्रि के साथ ही 22 मार्च से हिंदू नववर्ष नव संवत्सर 2080 की भी शुरुआत हो रही है। नवरात्रि में मां दुर्गा की पूजा के साथ ही कुछ विशेष नियमों का पालन करना चाहिए, नहीं तो मां दुर्गा रुष्ट हो जाती हैं। नवरात्रि शुरू होने से पहले घर की अच्छे से साफ सफाई कर लें, घर के हर कोने से जाले निकाल दें। इसके साथ ही नवरात्रि से पहले घर से सभी टूटी फूटी चीजें भी हटा दें। घर की पूजा स्थल की भी अच्छे से साफ सफाई कर लें। शास्त्रों के अनुसार नवरात्रि के नौ दिनों में पूरी तरह से सात्विकता का पालन करना चाहिए और मांस, मदिरा और प्याज लहसुन का सेवन भूल कर भी ना करें। यदि आप पूरे दिन नौ दिन व्रत नहीं रख सकते तो आपको नौ दिनों तक सादा भोजन करना चाहिए। शास्त्रों में बताया गया है कि नवरात्रि के नौ दिनों तक बाल नाखून नहीं काटने चाहिए और शेविंग भी नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन पर अशुभ प्रभाव पड़ते हैं और मां दुर्गा आपसे नाराज हो सकती हैं। लेदर की कोई भी वस्तु नहीं खरीदनी चाहिए और ना ही पहननी चाहिए। चमड़े से बनी चीजों का प्रयोग नवरात्रि में वर्जित माना गया है। किसी बुजुर्ग का भूल कर भी अपमान ना करें। नवरात्रि में बच्चों के साथ प्यार से पेश आएं और भूल कर भी उनके ऊपर हाथ ना उठाएं। नवरात्रि में झूठ, अशुभ या फिर अपशब्द बोलने से बचें। किसी का भी दिल ना दुखाएं। नवरात्रि देवी की भक्ति और आराधना का कर नवरात्रि देवी की भक्ति और आराधना का समय होता है। अगर इस दौरान गलत शब्दों का प्रयोग करते हैं तो देवी माँ क्रोधित हो सकती हैं। नमस्कार।